नमस्कार, मैं हूँ तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एनडीटीवी का कॉन्क्लेव उम्मीदवारों का प्रदेश उत्तर प्रदेश चल रहा है। इसमें उत्तर प्रदेश के जाने माने नेताओं सहित अलग अलग क्षेत्रों के विशेषज्ञ हिस्सा ले रहे हैं। शुरुआती सत्र में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने कई मुद्दों पर अपनी बेबाक राय रखी। अखिलेश यादव ने कहा कि हमें लोकसभा चुनाव में बीजेपी को हराने के लिए फौज तैयार करनी होगी और इसकी तैयारी जारी है। उन्होंने कहा कि विपक्षी एकता इस बार पीडीए फॉर्मूले के साथ एनडीए पर भारी पड़ेंगे। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर अखिलेश यादव ने कहा कि बीजेपी को हराने वाली सभी पार्टियों को साथ आकर लड़ना चाहिए। पिछले चुनाव में हमने बड़ा दिल दिखाया है। जो दल जहां मजबूत है, वहां उसके तहत गठबंधन कर चुनाव लड़ा जा सकता है। सपा अध्यक्ष ने कहा कि हमने अच्छा पुलिस का इंफ्रास्ट्रक्चर दिया। दूसरे देशों में जाकर देखी कैसी पुलिस व्यवस्था है। एक हजार नब्बे बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट ने इसकी तारीफ की। प्रदेश में कानून व्यवस्था बिगड़ी हुई है। इतनी लूट कभी नहीं हुई जितनी इस सरकार में है। केवल प्रचार करना सही नहीं है। उन्होंने कहा कि देश में जातीय जनगणना होनी चाहिए। साथ ही उन्होंने सरकारी के साथ साथ प्राइवेट नौकरियों में भी आरक्षण दिए जाने का समर्थन किया। अखिलेश यादव ने कहा कि पूरी सरकार स्वास्थ्य व्यवस्था को लेकर बड़े बड़े वादे करती है, लेकिन पिछले छह सालों में एक भी जिला अस्पताल नहीं बना है। हमारी सरकार में उत्तर प्रदेश में कई एक्सप्रेसवे बने, उससे किसानों का फायदा हुआ। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने एनडीटीवी कॉन्क्लेव में कहा कि उत्तर प्रदेश असल में उम्मीदों का प्रदेश है। ये प्रदेश बहुत सकारात्मक है। मुझे याद है, बिना इन्वेस्टमेंट मीट किए हमारे समय में निवेश आया था। अखिलेश यादव ने दावा किया है कि आज निवेश नहीं आ रहा है। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में एक भी जिला अस्पताल पिछले छह सालों में नहीं बना है। इस सरकार ने घर घर एम्बुलेंस की सेवा बंद कर दी है, जिससे काफी लोग परेशान हैं। अखिलेश यादव ने दावा किया है कि पूरी सरकार में पिछले छह सालों में कोई मंडी नहीं बनी है। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि सबसे ज्यादा संभावनाएं मौके उत्तर प्रदेश में है। गरीब अपना जीवन बदलना चाहता है। क्या सरकार से वाकई उम्मीद बची है?